हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं SUDHA MISHRA Calibre Adda पर एक बार फिर आप सबका स्वागत है। हम सब पढ़ रहे हैं हिंदी, तैयारी कर रहे हैं आर ओ आर ओ की। उसमें हम हिंदी में विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्दों की तैयारी कर चुके हैं और हमारा चल रहा है तत्सम और तद्भव शब्द। तत्सम और तद्भव शब्दों में भी हम लगभग दो सौ छिहत्तर, दो सौ उनहत्तर, सत्तर शब्दों की तैयारी कर चुके हैं। आगे के शब्दों की श्रृंखला मैं आज आपका को स्टार्ट कराने जा रही हूँ। आप शब्दों को लिखते रहिए, उनकी श्रृंखला बनाते रहिए, दोहराते रहिए, हमारे साथ चैनल पे बने रहिए। आपके तत्सम और तद्भव शब्दों के भी दस नंबर पक्के हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के शब्दों की श्रृंखला। पहला शब्द हमारा दो सौ इकहत्तरवां शब्द है यह। यह का तद्भव होगा जो। अगला शब्द है आम्र। आम्र का तद्भव होगा आम। अंगुष्ठ। अंगुष्ठ का तद्भव होगा अंगूठा। पुत्र वधु। पुत्र वधु का तद्भव होगा पतोहू। और जाडे का तद्भव होगा जाड़ा। संतापन का तद्भव होगा सताना। और कंकती का तद्भव तद्भव होगा कैंची। कटकी फल का तद्भव होगा कटहल। और मंथज का तद्भव होगा मक्खन। और पुस्तक का तद्भव होगा पोथी। और अग्निष्ठिका का तद्भव होगा अंगीठी। अग्राहन का तद्भव होगा अगहन। और चटक का तद्भव होगा चिड़िया। मातृश्वसा का तद्भव होगा मौसी। और तुष्मे का तद्भव होगा तुम। इसी तरह एक त्रिंशत का तद्भव होगा इकतीस। और अष्टाजष्ट का तद्भव होगा अड़सठ। इयत का तद्भव होगा इतना। और केश का तद्भव होगा केस। ताव का तद्भव होगा ताप। स्तोप का तद्भव होगा थोड़ा। आकाश का तद्भव होगा आसमान। और अर्च का तद्भव होगा आंच। इसी तरह सच्चक का तद्भव होगा सांचा। और अद्ध का तद्भव होगा आज। जिह्वा का तद्भव होगा जीव। और लौहकार का तद्भव होगा लोहार। सरसप का तद्भव होगा सरसों। और पुष्प का तद्भव होगा फूल। चर्वण का तद्भव होगा चबाना। और गणेश का तद्भव होगा गणेश। अग्रवर्ती का तद्भव होगा अगाड़ी। और अन्यत्र का तद्भव होगा अनत या और कहीं। दुर्लभ का तद्भव होगा दूल्हा। और शर्करा का तद्भव होगा शक्कर। इसी तरह वल्गा का तद्भव होगा वाघ, बाघ सॉरी, गंध का तद्भव होगा महक। स्पर्श का तद्भव होगा परस। और परश्व का तद्भव होगा परसो। इसी तरह चक्र का तद्भव होगा चाक। और घोटक का तद्भव होगा घोड़ा। बुभुक्षा का तद्भव होगा भूख। और तुंद का तद्भव होगा तोंद, यानी पेट जिसको निकला होता है तोंद बोलते हैं, ये वही है। कापुना का तद्भव होगा कौन। और उसी तरह की पुनः का तद्भव होगा क्यों। का पुनः और की पुनः में हम ज्यादा कंफ्यूज होते हैं, आसपास लिख दिया है तो का पुनः है तो कौन और की पुनः है तो क्यों।
क्यों की पुनः, क्यों की पुनः या का पुनः कौन, इससे आप इसको दोनों को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। इसमें गलतियां बहुत ज़्यादा होती हैं बच्चों की, इसलिए आपको बता दिया। और ये हमारे हो गए 315 शब्द, इसको नोट डाउन करिए। अभी आगे के शब्द आपको और लिखाती हूँ। हमारी श्रृंखला यहीं ख़त्म नहीं होती है, हम बहुत सारी शब्दों की श्रृंखला करते जाएंगे जो कि अपने आप में इनफाइनाइट होगा। आप इसको लिखते जाइए और हमारे साथ बने रहिए चैनल पे। लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखिएगा, नोट्स अपना बनाते रहिए, कंप्लीट करते रहिए, वीडियो अपने फ्रेंड को इसकी लिंक शेयर करते रहिए, ठीक है। अगर कोई वीडियो छूटा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या हमारे प्लेलिस्ट में जाके आप सारे आर ओ आर ओ के जितने भी वीडियो हैं हिंदी से रिलेटेड वो देख सकते हैं धीरे धीरे। और हमारी प्लेलिस्ट में सारे शब्दों के वीडियो हैं, सारे सब्जेक्ट के वीडियो हैं, आप सभी को देख के अपनी तैयारी कर सकते हैं। अभी तो फिलहाल आप हमारे साथ चैनल में बने रहिए। इसके दो सौ तीन सौ पंद्रह से आगे के शब्द मैं आपको अभी लिखाती हूँ, नोट डाउन करिए इसे। देखिए अगला शब्द हमारा है जुष्ट। जुष्ट का तद्भव है जूठा, सॉरी झूठा। दर्शन, दर्शन का तद्भव है दर्शन। उद्घाटक का तद्भव है उद्घाटक। और उद्भार्या का तद्भव है भाभी, सॉरी ये उद्घाटन होगा इसका। ईर्ष्या का, ईर्ष्या का तद्भव है रीस। पुरुषार्थ का तद्भव है पुरुषार्थ। क्रोध का तद्भव है गोद और तीर्थ का तद्भव है तीरथ। द्विपट्ट का तद्भव है दुपट्टा और सज्जापन का तद्भव है सजाना। शब्द का तद्भव है सबद और नासिका का तद्भव है नाक। कुछ का तद्भव है कोख और सत्तु का तद्भव है सत्तू। लौंग का तद्भव है लवंग और कंदुक का तद्भव है गेंद। इसी तरह वत्स का तद्भव है बच्चा और आदर्शिका का तद्भव है आरसी। उपवेष्टन का तद्भव है ओढ़ना और अंजलि का तद्भव है अंजलि। कज्जल का तद्भव है काजल। इष्टिका का तद्भव है ईंट। इसी तरह अनुरागिन का तद्भव है अनुरागी और खनि का तद्भव है खान। चित्रकार का तद्भव है चितेरा और प्रणाली का तद्भव है प्रणाली। प्रतिवेश का तद्भव है पड़ोस और यमनिका का तद्भव है अजवायन। ये कई बार एग्जाम में आया है, देख लीजिएगा। यवन प्रिय का तद्भव है काली मिर्च और स्नायु या नस्या का तद्भव है नस।
इसी तरह महार्द का तद्भव है महँगा, निम का तद्भव है नीम, आदेश का तद्भव है आयश और कुदुष्ण का तद्भव है कुनकुना यानी गुनगुना जिसको कहते हैं हल्का गर्म। इशिका का तद्भव है सींक और रश्मि का तद्भव है रस्सी। मुख्य का तद्भव है मुखिया। इसी तरह क्रोश का तद्भव है कोस। उपल का तद्भव है ओला और भाटक का तद्भव है भाड़ा। दंधावन का तद्भव है दातुन और पाश का तद्भव है फंदा। अशीत का तद्भव है अस्सी और मुष्ट का तद्भव है मुट्ठी। त्वरित का तद्भव है तुरंत और ऊर्ध्वतन का तद्भव है उपटन। ठीक है, इस तरह हमारे 360 शब्द हो गए हैं। अभी हम और शब्दों की श्रृंखला करते जा रहे हैं। आपको इसके अलावा जो मैं क्वेश्चन हल कराऊँगी उसमें भी जो इस तरह के शब्दों की श्रृंखला आपको मिलेगी, उसमें भी कई सारे नए नए शब्द मिलेंगे। तो इस तरह से हम देखते हैं हमारे शब्दों की श्रृंखला कंप्लीट होती जा रही है और हमारा जो दस नंबर है तत्सम और तद्भव शब्दों का, ये भी हमारा पूरा होता जा रहा है। ये दस नंबर हमारे पक्के होते जा रहे हैं। आप हमारे साथ चैनल पे बने रहिए। नहीं आप पढ़ पा रहे हैं तो वीडियो आप बार बार रिप्ले करके उसको सुनिए ही। मैं बोल के पढ़ा रही हूँ, आप उसको सुनते ही रहेंगे तो भी आपका तत्सम और तद्भव शब्द तैयार हो जाएगा। ज़्यादा बड़े वीडियो भी नहीं है, छोटे वीडियो हैं, आप उनको देख सकते हैं। हाँ, नियम आपके लिए आवश्यक है तो नियम आप, नियम को कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए, उसको नोट करना ज़रूरी है। तो अगर नियम नोट करते हैं तो ये कम भी आएगा तो आप इसको पहचान सकते हैं आसानी से, शब्दों की श्रृंखला अगर आ जाती है एग्ज़ाम में। तो इसी तरह आपको अगर चैनल वीडियो पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें और लिंक अपने फ्रेंड को ज़रूर शेयर करते रहें। मिलते हैं नए वीडियो में और नए सारे कंटेंट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।